हालो जोश्तों चलते हैं बनाते हैं समोसा वह भी खस्ता और करारा जैसे बजार जैसे घर पर उभी कम से कम सामान में और जटपड बन जाने वाले उसके लिए यह देखें पहले से ही अपना आलू और मठर तरका लगा करके त्यार कर लिये थे च्छांप करके महीन महीन कट ल अब इसे तो सब कोई पनाना जानता है पर किसी दिन पूरा वीडियो डालेंगे अब इसके बाद यह मैदा हमारा पचा हुआ था गोजिशा बना रहते हैं और यह देखें हमारी सब्जी तयार हो चुकी है भरने वाली पर देखें अब इसे हम कट कर लेते हैं और देखें हमारी तैयार हो चुकी हम बेल लेंगे लंबा लंबा बेलेंगे कोई कोई हमें समूसा बनाना है पूरी थोड़ी न बनाना की गोल भी लेंगे मेडियूम साइज का बेलना है ना बहुत बड़ा बेलना ना बहुत छोटा बेलना है और बराबर से बेलना है सब तरब से देखिए हमारी जो है पूरियां बनकर तयार हो चुकी है लंबी-लंबी से अब इसे हम चागों से पट कर लेंगे दो भाग में डिवाइड कर लेंगे हमें हलका सा मोटा लग रहा था इसलिए फिर से बेलन से दबा करके बेल दिये थे अब यह देखिए समोसा भाना कितना असान है यह अब इसमें हम अपनी जो आलो की स्टेपिन बना कर रखे थे उसको भी भर देंगे और आपको हम दिखा रहे हैं कि चुन्नट कितना अच्छा बनता है जैसे बजार का चुन्नट होता है बजार से आप समोसा लाते हैं देखते हैं कि पीछे से चुन्नट बना हो होता है उसी तरह से इस तरफ से गुमाएं और ऐसे हल्सके से अंगोठे से दाब दें और यह इसी तरह से दूसरा भी भरकर आपको दिखा रहे हैं कि एक मिन्ना समझ में आए तो आप दूसरे से भी ट्राइब कर सकते हैं अब इसमें भी हम अपना आलो जो है मसाला इसी में डाल देंगे आप अपने मर्जी से जितना मसाला डालना चाहां पर ऐसा करिएगा कि बाहर ना निकले अच्छे से सील करिएगा इसे इसमें में पानी भी नहीं लगाना पड़ता है क्योंकि यह हल्का सा नरम है बहुत टाइ इसलिए यह इने हमारा सम्हीमार समूसा इसी तरह हम सारब रखे निवर्डरे में उप्तीन सब्सक्राइब कर दो गरम जाम हो अए निवर्डर nos mazai दिखा रहें समोसे हमारे तयार हो चुके हैं लग रहा ना बजारेसा और इसे ज्यादा टाइम तक खुला ना रखे इस पर सोती कपड़ा डाल दें अब हम अपना समोसा जो ही कराही में डाल देंगे एक एक करके और अगर गहिर तले की कराही होगी तो इससे समोसे अच्छे स पकेंगे अगर गहरी नहीं होगी तो अच्छे से नहीं पकेंगे या तो ज्यादा रिफाइंड और जालना पड़ेगा इसमें कि अब इसे हम धीरे धीरे प्लट देंगे एक मिनट के बाद में कि यह देखें अगर आपको कुछ पिनाना हो वजाज यह समोसा खाना हो तो आप भर पर ही बना करके खा सकते हैं इसे हम अलट फिलट करके अच्छे से से लेंगे ताकि गोल्डन ब्राउन गलर का हो जाया और आच मीडियम ही रखें जाजा हाई ना रखें नहीं तो यह अच्छे से फ्राई नहीं होगा अंदर कच्छा रह जाएगा यह देखिए हमारा जो समोसा है यह बिल्कुल गोल्डन ब्राउन कलर बजार जैसा समोसा त्यार हो चुका है अब इससे हम पलट करके एक बार और देखतेंगे इसके बाद में इसे हम निकाल लेंगे यह देखिए हमारे समोसे बिल्कुल लाल लाल तयार हो चुके हैं ब्राउन कलर के आप देखेंगे तो कहेंगे कि हाँ यह बना थोड़ी नहीं घर पर बजार से आया हुआ समोसा है लेकिन नहीं आपके सामने बना रहे हैं और यह घर का बना हुआ यह घर की पिसी हुई हरी समोसा देखिए कितना प्यारा कलर आया इसका और यह देखिए आपको तोड़ के दिखा रहे हैं कितना अच्छे से अंदर तक आलो भरा हुआ है अगर फ्रेंट वीडियो आपको अच्छे लगे तो प्लीज लाइक सियर कमेंट करें और हमें हमारी कमिया बताएं ताकि हम अ आप मिलते हैं नेस्ट व्लोग में बाबाई एंड थांक यू